संजेर राउत और नारायन राने के बीच बड़ा विवाल सांसद ने भेजा केंदरी मंत्री को मानहानी का नोटिस सिर्फ से ना उद्दव बाला साइब ठाकरे सांसत संजराओत ने बीजेपी नेता और केंद्री मंतीर नारायन राने के खिलाब मानहानी का नोटिस भेजा है संजराओत के नामांकन के लिए गए थे तो मतदाता सूची तक में संजराओत का नाम नहीं था अब नारायन राने अदालत में संजराओत के नोटिस का क्या जवाब देते हैं यह देखने वाली बात होगी नारायन राने यह बयान 15 जनवरी को मुंबई के भांडू पिलाके म मताबिक राने का यह बयान संजराओत की प्रतिष्टा को हानी पहुचाने वाला और जूट पर आधारित हैं संजराओत ने मेडिया से बातचीत में कहा कि नारायन राने और क्रीड सोमय जैसी लोग बीजेपी के पोपट लाल हैं यह बिना सोचे समझे कुछ भी उल्टा- बोलटा बोल दिया करते हैं राने कहते हैं कि मेरा नाम मत्दाता सुची में नाम नहीं था इसलिए पहले मैंए पत्ची सो बार अलग छस्णाव में वोट दिये ती मतेप्धास अना में नहीं था तो वोट कैसे दिए मैं कोई बांगलायदेश हूं क्या या पाकिस्तानी र करने वारे हैं सिफसेना के ठागरे गुट के सांसत ने आगे कहा कि मेरा नाम मतदाता सुची में नहीं था यह नारायन राने अब साबित करें राज सबाब मुझे चुने जाने के लिए कि पैसे खर्च के मतलब क्या किया इस तरह से पैसे खर्च करना तो एंटी करप्षन के दाहरे में आता है बीजेपी के साथ मिलकर नारायन राने जूर बोल रही हैं नारायन राने को अब अपने उपर लगे आरोप के जवाब कोट में देने पड़ेंगे संजरावत ने ये भी चेताम ने दी कि वे किरीट सो मया के खिलाब भी नोटिस भेजने वाले हैं